जगत सिंह की याद में कनकावती ने इसके मंदिर का निर्माण करवाया था। तो ऐसा रहा था ये जो है मानसिंह के शासनकाल में स्थापत्य के क्षेत्र में विशेष सराहनीय योगदान जो रहा था। इसके बाद में नेक्स्ट आगे इस मानसिंह जो है, इस मानसिंह की बात करें तो मानसिंह जो है, इन मानसिंह के कुछ दरबारी राइटर थे, मानसिंह के कुछ दरबारी राइटर थे, मानसिंह के कुछ दरबारी कवि थे। और उन दरबारी कवि की बात करें तो उनमें जैसे बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले बात करें मुरारी, मुरारी दास करके जो है इनके ये दरबारी राइटर थे। मुरारी दास की बात करें तो इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था और उस ग्रंथ की बात करें तो उसका नाम जो मिलता है वह मिलता है मान प्रकाश ग्रंथ। मान प्रकाश ग्रंथ करके जो है इनके द्वारा ये रचा गया ग्रंथ था। ये जो बात करें तो इनके तो मान प्रकाश करके जो है ये ग्रंथ जो रचा गया था, मान प्रकाश जो ग्रंथ था वह जो ग्रंथ लिखा है मुरारी दास ने लिखा है, मान प्रकाश जो ग्रंथ लिखा है। इसके अलावा यहाँ मुरारी दास के अलावा यहाँ पर जो होते हैं उनका नाम मिलता है जगन्नाथ। जगन्नाथ करके एक और राइटर थे। इस जगन्नाथ ने भी एक ग्रंथ लिखा है और उस जगन्नाथ के द्वारा रचा गया जो ग्रंथ था उस ग्रंथ की बात करें तो उसका जो नाम मिलता है वह जो मिलता है मान सिंह कीर्ति मुक्तावली। मान सिंह कीर्ति मुक्तावली। तो मानसिंह कीर्ति मुक्तावली और यहाँ पर ये जो है आपके रचे गए जो है ग्रंथ थे, इनकी बात करें तो आपके मानसिंह के जो है दरबार में, तो मान प्रकाश और मानसिंह कीर्ति मुक्तावली जो है इन मानसिंह के दरबार में इन ग्रंथों की रचना हुई थी। तो ऐसा रहा था इस मानसिंह का फर्स्ट का शासनकाल। और मैंने आपसे कहा मित्रों अभी कि मानसिंह की जब मृत्यु होती है 1614 ईस्वी में, तो उस समय इनका एक भी पुत्र जीवित नहीं होता है। अब यहाँ पर क्या होता है कि इनका जब एक भी पुत्र जीवित नहीं होता है तो अब आमेर के शासन को लेकर के धर्म संकट उत्पन्न हो जाता है। तो अब यहाँ पर क्या होता है तो उसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं एक नेक्स्ट अगले जो है आपके शासक के रूप में। और अगले शासक की बात करें तो अगले शासक जो है यहाँ पर जो बनते हैं वह जो बनते हैं भाव सिंह। अब भाव सिंह कौन थे? कई गाइडों में तो इनको मान सिंह का पुत्र बता दिया गया है, जबकि ये भाव सिंह मान सिंह के पुत्र नहीं थे। ये एक्चुअल में कौन थे, क्या थे, उनके बारे में हम बात करते हैं। तो देखिएगा, अब यहाँ पर जो शासक जो बनते हैं वो बनते हैं भाव सिंह। भाव सिंह यहाँ पर शासक बनते हैं मित्रों। भाव सिंह का शासनकाल जो रहता है, भाव सिंह जो हैं इनका शासनकाल जो रहता है वह जो स्टार्ट होता है 1614 से लेकर के और 1621 तक जो है इनका शासनकाल रहता है भाव सिंह का। सबसे पहली बात तो मित्रों ये जो है आपके भाव सिंह ये जो थे ये दौसा के संरक्षक थे। इस समय दौसा जो है दौसा के संरक्षक थे, दौसा के संरक्षक थे ये ये भाव सिंह जो थे ये जो आमेर के जो है मानसिंह की मृत्यु के बाद में मानसिंह फर्स्ट जो है इस मानसिंह फर्स्ट की मृत्यु के बाद में, मानसिंह फर्स्ट की मृत्यु के बाद, मृत्यु के बाद आमेर के शासक बनते हैं, आमेर के शासक बनते हैं, आमेर के शासक जो है ये बनते हैं। तो मानसिंह की मृत्यु के बाद में ये आमेर के जो है ये शासक बनते हैं। तो आमेर के शासक जो है ये बनते हैं आपके यहाँ पर भाव सिंह जो हैं ये। तो आमेर के शासक जब बनते हैं तो ऐसा बताते हैं कि ये रिश्ते में मानसिंह फर्स्ट के जो है भाई लगते थे। कई जगह गाइडों में मैंने ऐसा कहा है कि इसको भाव सिंह को मानसिंह का पुत्र बताया गया है, जो कि नहीं थे ऐसा। अब यहाँ पर इनके शासनकाल का कोई उपलब्धि नहीं है, इनके जो है कोई भी अचीवमेंट नहीं मिलता है। केवल इनका एक पुत्र था और उस पुत्र की बात करें तो उस पुत्र का जो नाम मिलता है वह जो इनके पुत्र का जो नाम मिलता है वह मिलता है जयसिंह। जयसिंह करके जो है इनके ये पुत्र होते हैं जयसिंह, और ये जयसिंह फर्स्ट के नाम से इनके जो है पुत्र जाने जाते हैं जयसिंह। इसके अलावा इनके एक और पुत्र था और वह है आपके राम सिंह करके जो है उसको जाना जाता है। तो राम सिंह फर्स्ट और जय सिंह फर्स्ट ये इनके पुत्र थे। किनके, ये जो बात करें तो भाव सिंह के, ये भाव सिंह के जो है ये पुत्र थे राम सिंह और आपके जो कह सकते हैं जय सिंह। तो राम सिंह और जय सिंह ये जो है आपके इनके दो पुत्र थे, राम सिंह फर्स्ट और जय सिंह फर्स्ट भाव सिंह के। ये इनके अचीवमेंट था और कोई इनका अचीवमेंट नहीं रहा था। तो अब यहाँ आमेर के शासक जो बनते हैं वो बनते हैं जय सिंह फर्स्ट के नाम से इनको आप लोग जानते हैं। तो ये आपके आमेर के जो है शासक बनते हैं। तो आमेर के शासक अब जो बनते हैं जय सिंह, तो उनके बारे में हम चर्चा करते हैं मित्रों। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करें जय सिंह, जय सिंह फर्स्ट के नाम से इनको जो है जाना जाता है। जय सिंह फर्स्ट की बात करें तो 1621 से लेकर के और इनका शासनकाल सोलह सौ सड़सठ ईस्वी तक जो है इनका शासनकाल रहा है। 1621 से लेकर के सोलह सौ सड़सठ, तक जो है इनका शासनकाल रहा है। लगभग 46 ईयर जो है इनका शासनकाल रहा है, लगभग 46 वर्ष जो है इनका शासनकाल रहा है। इतना शासनकाल यहाँ ढूंढाड़ में किसी भी शासक का नहीं रहा। सबसे लंबा शासनकाल इनका रहा है, 46 वर्ष तक का जो है इनका शासनकाल रहा है जयसिंह फर्स्ट का। जयसिंह फर्स्ट की बात करें तो मित्रों देखिएगा, ये जो है आपके जयसिंह फर्स्ट, इनकी हम बात करें तो ये आपके भाव सिंह जो है, भाव सिंह, भाव सिंह जो है और इनकी माँ का नाम था दमयंती। दमयंती, भाव सिंह और दमयंती जो है इनके ये जो है पुत्र थे। ये इनके जो है ये क्या थे, पुत्र थे ये। तो भाव सिंह और दमयंती के जो है ये पुत्र थे। ये जो बात करें तो आपके जयसिंह जो है ये, इनका जन्म जो हुआ था, इनके जन्म की बात करें तो ये इनका जन्म जो होता है वह होता है दौसा में। दौसा में जन्म होता है। इन्होंने तीन मुगल शासकों का जो है शासनकाल देखा था। इन्होंने तीन मुगल शासकों का, तीन जो है मुगल शासक हुए थे। इन तीन मुगल शासकों का, तीन मुगल शासक जो हैं, इन तीन मुगल शासकों का शासन देखा था इन्होंने। इन्होंने शासनकाल जो है देखा था। तीन मुगल शासकों का शासनकाल इन्होंने देखा था। और वो तीन मुगल शासक कौन-कौन से थे तो देखिएगा, जब ये शासक जो बनते हैं, जब ये शासक बनते हैं तो उस समय ये जब शासक जब बनते हैं तो उस समय यहाँ पर जो शासक, जो मुगल शासक जो रहते हैं उनका जो नाम मिलता है जहांगीर। जहांगीर जो है इस समय यहाँ पर ये जो है शासक रहते हैं। जहांगीर के बाद में यहाँ पर शाहजहां शासक बनते हैं, शाहजहां शासक बनते हैं और शाहजहां के बाद में औरंगजेब जो है शासक बनते हैं। औरंगजेब जो है ये शासक बनते हैं। तो ये यहाँ के शासक रहते हैं। तीन मुगल शासकों का इन्होंने शासनकाल देखा था, जयसिंह फर्स्ट जो थे इन्होंने। ये प्रश्न कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है मित्रों, कई बार इसको यहाँ से जो है पूछ लिया गया है। कई बार एग्जाम में यहाँ से इसको जो है पूछा गया है कि ये जो है यहाँ पर कितने जो है मुगल शासकों का इन्होंने शासनकाल देखा था, तो इन्होंने तीन मुगल शासकों का जो है शासनकाल देखा था। ये जो बात करें तो आपके जयसिंह फर्स्ट जो थे इन्होंने। इनकी बात करें तो जो आपके ये शाहजहां जो थे, इस शाहजहां ने इनको मिर्जा राजा की उपाधि दी थी। मिर्जा राजा जो है, इस मिर्जा राजा की ये जो है उपाधि दी थी इन्होंने। ये जो बात करें तो आपके शाहजहां ने इनको, तो शाहजहां ने इनको मिर्जा राजा की उपाधि दी थी। तो मिर्जा राजा जयसिंह फर्स्ट के नाम से लोग इनको पुकारते हैं। तो मिर्जा राजा जयसिंह फर्स्ट के नाम से इनको जो है लोग पुकारते हैं। ये जो बात करें तो आपके ये जयसिंह जो हैं इनको, इनकी बात करें तो देखिएगा दोस्तों, जयसिंह फर्स्ट की बात करते हैं अब हम यहाँ पर। तो यहाँ पर ये जो है आपके आगे हम इसके बारे में जो है चर्चा कर रहे हैं और वह जो चर्चा आगे जैसे कि यहाँ हम इसकी बात करें तो जयसिंह फर्स्ट की, तो ऐसा मानते हैं कि शाहजहां जो इनके जो है बात करें तो शाहजहां जो है, शाहजहां के साथ में इनके अच्छे जो है जो कह सकते हैं संबंध रहे हैं। शाहजहां जो है इस शाहजहां के साथ में इनके अच्छे संबंध रहे हैं। शाहजहां के साथ में इनके अच्छे संबंध रहे थे। शाहजहां के जो पुत्र थे, शाहजहां के चार पुत्र थे, उनमें औरंगजेब जो था, इस औरंगजेब की बात करें तो औरंगजेब जो है मित्रों ये जो है विद्रोही हो गए थे। औरंगजेब जो है शाहजहां के जो पुत्र थे ये, तो ये विद्रोही हो गए थे। तो शाहजहां ने इसके विद्रोह को दबाने के लिए अपने बड़े पुत्र जो है वह आपके दारा शिकोह उसको भेजा था इसने। और उस दारा शिकोह को जब भेजता है तो उसको दबाने के लिए ये जो है आपके यहाँ पर इनको दबाने के लिए औरंगजेब को, औरंगजेब उस समय दक्षिण भारत के सूबेदार थे। दक्षिण भारत जो है, दक्षिण भारत के ये जो है सूबेदार हुआ करते थे, दक्षिण भारत के सूबेदार हुआ करते थे। ये जो है बात करें तो औरंगजेब यहाँ पर, तो दक्षिण भारत के जो है ये सूबेदार जो है हुआ करते थे। तो दक्षिण भारत के जो सूबेदार जो थे औरंगजेब, तो इन्होंने विद्रोह कर दिया था। तो इस विद्रोह को दबाने के लिए शाहजहां जो है, इस शाहजहां ने अपने बड़े पुत्र दारा शिकोह को भेजा था और उन दोनों पुत्रों में मीन्स औरंगजेब और दारा शिकोह में युद्ध होता है। उनमें युद्ध जो फर्स्ट युद्ध जो कहलाता है उसको तो कहा जाता है धर्मत का युद्ध, धर्मत का युद्ध कहा जाता है। धर्मत के युद्ध की बात करें तो धर्मत का जो युद्ध हुआ था वह हुआ था सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में हुआ था धर्मत का युद्ध। देखिएगा मित्रों, धर्मत जो स्थान पड़ता है ये एमपी में पड़ता है। युद्ध की बात करें तो आपको पता है कि एक तरफ तो दारा शिकोह, एक तरफ तो दारा शिकोह जो थे, दारा शिकोह, और एक तरफ जो थे औरंगजेब, औरंगजेब थे। एक तरफ तो दारा शिकोह और एक तरफ औरंगजेब। दारा शिकोह का जो साथ दिया था वो आपके जयसिंह ने दिया था, इसलिए हम इनकी चर्चा कर रहे हैं यहाँ पर। ये जयसिंह फर्स्ट जो हैं इन्होंने, और इसके अलावा मारवाड़ के थे जसवंत सिंह, मारवाड़ के थे जसवंत सिंह फर्स्ट के नाम से इनको जाना जाता है। तो इन्होंने इनका साथ दिया था दारा शिकोह का। लेकिन इस युद्ध में जो विजय रहते हैं वो औरंगजेब की विजय होती है और औरंगजेब की विजय के साथ में ये निकल करके और आपके अजमेर की तरफ आ जाते हैं। यहाँ से निकल करके ये आपके अजमेर की तरफ आ जाते हैं। तो अब एक बार फिर पुनः जो है इस औरंगजेब को दबाने के लिए वापस जो है आपके यहाँ से ये जो शाहजहां जो है अपना सेना भेजते हैं और शाहजहां अपनी सेना जो भेजते हैं तो उसकी बात करें तो यहाँ शाहजहां के द्वारा यहाँ पर अब जो सेना जो भेजी जाती है तो अब शाहजहां की सेना और आपके जो कह सकते हैं औरंगजेब के मध्य पुनः जो है युद्ध होता है। और उस युद्ध की बात करें तो उसको जो कहा जाता है वह कहा जाता है दौराई का युद्ध।
दौराई का युद्ध कहा जाता है। दौराई का युद्ध कहा जाता है। दौराई का युद्ध जो होता है वह होता है सोलह सौ उनसठ ईस्वी में, 59 में जो है दौराई का युद्ध हुआ था। दौराई जो स्थान जो पड़ता है ये अजमेर में पड़ता है मित्रों, अजमेर में पड़ता है। यहाँ ये युद्ध होता है दौराई का। सेम ये का यही था, इधर ये दारा शिकोह थे, इधर औरंगजेब थे, इधर इन्होंने ही साथ दिया था। लेकिन बीच में ये क्या करते हैं कि आपके जयसिंह इनका साथ देने के लिए चले जाते हैं इधर। तो अब वापस जो है इस दौराई के युद्ध में भी किसकी विजय होती है, आपके औरंगजेब की जो है विजय होती है इस दौराई के युद्ध में भी। और अब यहाँ दारा शिकोह जो है इसको बंदी बना लिया जाता है, दारा शिकोह को बंदी बना लिया जाता है और दारा शिकोह को बंदी बना करके और बाला दुर्ग में रखा जाता है। बाला दुर्ग आपको पता ही है मित्रों अजमेर में है। बाला दुर्ग जो है ये, बाला दुर्ग जो है ये आपके, सॉरी अलवर में, अजमेर नहीं अलवर में जो है ये आपके बाला दुर्ग है। तो अलवर जो है यहाँ पर ये जो है बाला दुर्ग है, यहाँ पर ये जो है बाला दुर्ग में इसको बंदी बना करके रखा जाता है। और फिर उसके बाद में यहाँ से इसको ले जा करके और काकनवाड़ी दुर्ग है, काकनवाड़ी दुर्ग है, इस काकनवाड़ी दुर्ग में इसकी क्या कर दी जाती है, दारा शिकोह की हत्या कर दी जाती है औरंगजेब के द्वारा। और औरंगजेब के द्वारा हत्या कर दी जाती है। और अब ये जो है दिल्ली के शासक कौन बन गए थे, औरंगजेब जो है बन जाते हैं। अपने पिता शाहजहां को भी बंदी बना देते हैं। तो दिल्ली के ये जो है शासक बन जाते हैं यहाँ पर औरंगजेब जो है ये। तो ऐसा यहाँ पर ये धर्मत का और दौराई के युद्ध हुए थे। इन धर्मत और दौराई के युद्ध में इस जयसिंह ने भी पार्टिसिपेट किया था, मुगल सेना का इन्होंने भी यहाँ पर नेतृत्व किया था। लेकिन यहाँ पर ये बाद में औरंगजेब के साथ में मिल जाते हैं। तो औरंगजेब के साथ में जब मिल जाते हैं तो अब यहाँ पर क्या होता है कि ये जो है आपके औरंगजेब के साथ में जब ये मिल जाते हैं तो यहाँ पर देखिएगा अब क्या होता है, आगे का घटनाक्रम देखिएगा। आगे का घटनाक्रम जो रहा था यहाँ पर आगे के घटनाक्रम की बात करें तो ये औरंगजेब जो है अब दिल्ली के शासक बनते हैं। औरंगजेब दिल्ली के शासक बनते हैं। अब ये जो है आपके दिल्ली के शासक बन जाते हैं, दिल्ली के जो है ये शासक बनते हैं। और ये शासक जैसे ही बनते हैं तो ये क्या करते हैं कि जयसिंह को ये जो है दक्षिण भारत जो है अभियान पर भेज देते हैं। दक्षिण भारत अभियान पर भेजा जाता है। दक्षिण भारत अभियान का मतलब उस समय जो है मराठा जो थे इन मराठाओं के खिलाफ भेजा जाता है। मराठा जो हैं इन मराठाओं के विरुद्ध इनको भेजा जाता है। और मराठाओं के विरुद्ध जब भेजा जाता है तो इनको पता था औरंगजेब को कि मराठा बहुत तगड़े लड़ाके हैं, तो इस जयसिंह को ये जो है वहीं सल्टा देंगे तो जयसिंह का चैप्टर वहीं खत्म हो जाएगा। तो ऐसा सोचकर के इस मराठाओं के विरुद्ध भेजा था। लेकिन इस समय मराठा जो सेना नायक जो थे, मराठा सेना नायक जो थे, सेना नायक जो थे, मराठा सेना नायक शिवाजी, इस शिवाजी जो है, इस शिवाजी को इन्होंने जो है मजबूर कर दिया था अपने जो है मुगलों के साथ में संधि करने के लिए। तो शिवाजी को ये जो है ये क्या कर देते हैं, मजबूर कर देते हैं मुगलों के साथ संधि करने को। और संधि करने को जब मुगलों के साथ में संधि करने को जो है ये मजबूर कर देते हैं, तो मुगलों के साथ में जब ये संधि करने को मजबूर कर देते हैं तो अब यहाँ पर जो संधि जो होती है उस संधि की बात करें तो यहाँ पर अब जो संधि जो होती है वह जो संधि जो कहलाती है मुगल मराठा संधि के नाम से जो है उसको पुकारा जाता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है मुगल मराठा संधि। तो देखिएगा उसको पुरंदर की संधि के नाम से जो है लोग पुकारते हैं, पुरंदर की संधि। पुरंदर की संधि की बात करें तो मित्रों देखिएगा पुरंदर की संधि जो होती है, यह जो संधि हुई थी पुरंदर की, ये जो संधि होती है आपके 11 जून को, 11 जून 1665 में जो है पुरंदर की संधि जो है होती है। पुरंदर की संधि की बात करें तो इस पुरंदर की संधि जो है, इस पुरंदर की संधि की बात करें तो इस पुरंदर की संधि को ही मुगल मराठा संधि कहा जाता है। मुगल मराठा संधि, मुगल मराठा संधि के नाम से इसको जो है पुकारा जाता है। देखिएगा सबसे पहली बात तो पुरंदर की संधि क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये पूना का दुर्ग है, एक पूना दुर्ग है। एक पूना दुर्ग की बात करें तो पूना के दुर्ग में हुई थी ये पुरंदर की संधि जो है, पूना जो दुर्ग है उसमें हुई थी, तो इसी कारण इसको पुरंदर की संधि कहा जाता है। पूना में जो है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में पूना, वहां पर जो है पुरंदर का दुर्ग है। इसमें मुगलों की तरफ से जो भाग लिया था, मुगल जो है इस समय शासक की अगर बात कर रहे हैं, देखिएगा मुगल शासक की अगर बात करते हैं तो मुगल शासक जो थे इस समय उनका जो नाम जो मिलता है वह जो मिलता है आपके औरंगजेब। मुगल शासक जो थे उसका जो नाम मिलता है औरंगजेब, औरंगजेब थे मुगल शासक। इनकी तरफ से जो भाग लिया था ना औरंगजेब की तरफ से, वह लिया था आपके जयसिंह फर्स्ट ने। जयसिंह फर्स्ट ने जो है इसमें भाग लिया था। मराठाओं की तरफ से जो भाग लिया था वह लिया था शिवाजी ने। मराठाओं की तरफ से जो भाग लिया था वह लिया था शिवाजी ने। कहने का मतलब ये जो संधि जो होती है आपके जयसिंह फर्स्ट और शिवाजी के मध्य हुई थी। देखिएगा अभी एक फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम हुई थी मित्रों, फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम में यहां से इस संधि से जो है दो प्रश्न पूछे थे दो पेपरों में। एक प्रश्न तो ये पूछा गया था कि ये जो है मुगल मराठा जो संधि जो है, इस मुगल मराठा संधि जब हुई थी या पुरंदर की संधि जो हुई थी, प्रश्न ये था पुरंदर की संधि के समय मुगल शासक कौन थे, तो वह तो कौन थे, औरंगजेब थे इस समय मुगल शासक अगर बात करें तो। दूसरा प्रश्न ये पूछा गया था कि मुगलों की तरफ से इस संधि में किसने भाग लिया था, तो वो लिया था आपके जयसिंह फर्स्ट ने जो है इसमें भाग लिया था। इस संधि की शर्तों की अगर हम बात करें तो ये तो जो है इस संधि की जो शर्तों की जो बात करते हैं तो शर्तों के बारे में देखिएगा कि शर्त क्या रही थी, इस संधि की जो शर्तें जो रही थी वो क्या रही थी।
तो देखिएगा यहाँ पर जो शर्तें जो रही हैं इसकी वो क्या रही हैं। सबसे पहली शर्त जो रही थी उस शर्त की बात करें तो पहली जो शर्त है, फर्स्ट जो शर्त जो रही है उस फर्स्ट शर्त की बात करते हैं तो मित्रों इसमें क्या था कि शिवाजी, शिवाजी जो है अपने पुत्र, शिवाजी अपने पुत्र जो है संभाजी को, संभाजी जो है इस संभाजी को ये जो है आपके मुगल सेवा में भेज देंगे, मुगल सेवा में भेज दिया जाएगा और मुगल सेवा में वहां इनको पांच हजार का मनसबदार बना लिया जाएगा। इनको वहां पर पांच हजार का मनसबदार जो है अपॉइंट कर लिया जाएगा। तो ऐसा ये जो है पहली शर्त थी कि शिवाजी अपने पुत्र संभाजी को मुगल सेवा में भेज देंगे और संभाजी को मुगल दरबार में पांच हजार का मनसबदार अपॉइंट कर लिया जाएगा। दूसरी शर्त यहां पर जो थी, दूसरी शर्त की बात करें तो सेकंड जो शर्त जो रखी गई थी कि शिवाजी जो है, शिवाजी जो है, शिवाजी के पास में पैंतीस दुर्ग थे। इन पैंतीस दुर्गों में से तेईस दुर्ग मुगलों को देगा। तेईस दुर्ग जो है ये किनको देगा? मुगलों को देगा। तेईस दुर्ग जो है ये मुगलों को दे देगा। ये जो बात करें तो आपके शिवाजी जो हैं, ये दूसरी शर्त थी कि शिवाजी के पास में पैंतीस दुर्ग थे, इन पैंतीस दुर्गों में से तेईस दुर्ग ये किनको दे देगा? मुगलों को दे देगा। इसके बाद में थर्ड जो शर्त जो हुई थी वह ये हुई थी कि शिवाजी मुगल सेवा में उपस्थित होने के लिए, तो मीन्स मुगल दरबार में, शिवाजी मुगल दरबार में, मुगल दरबार जो है इस मुगल दरबार में उपस्थित होने के लिए तो स्वतंत्र रहेगा, उपस्थित होने के लिए तो ये क्या रहेगा? स्वतंत्र रहेगा, स्वतंत्र रहेगा। लेकिन जब भी मुगल कहेंगे, जब भी मुगल कहेंगे तो शिवाजी 500 घुड़सवार सैनिकों के साथ में, घुड़सवार 500 घुड़सवार सैनिकों के साथ में, 500 घुड़सवार सैनिकों के साथ में मुगलों की सेवा के लिए तैयार रहेगा, मुगल सेवा के लिए तैयार रहेगा, मुगल सेवा जो है इसके लिए तैयार रहेगा। कहने का मतलब शिवाजी को मुगल दरबार में उपस्थित होना कोई अनिवार्य नहीं था, लेकिन जब भी मुगल कहेंगे कि भाई आपकी जरूरत है, आप सेना लेकर के वहां पहुंचो, तो ये नहीं कि अकेले पहुंच गए, वहां 500 घुड़सवार योद्धा लेकर के आप कहां पहुंचेंगे? मुगल सेवा में पहुंचेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट यहां पर जो शर्त जो रखी गई थी, नेक्स्ट शर्त की बात करें तो फोर्थ नंबर की जो शर्त जो रखी गई थी, उस फोर्थ नंबर की शर्त की अगर बात करते हैं तो वह जो शर्त रखी गई थी वह देखिएगा क्या थी फोर्थ नंबर की शर्त। फोर्थ नंबर की जो शर्त जो रखी गई थी वो क्या थी कि बीजापुर, बीजापुर जो है, इस बीजापुर जो कि कर्नाटक में पड़ता है, कर्नाटक में पड़ता है। बीजापुर जो है इस जो है यहाँ पर इस बीजापुर को मुगल और मराठा, मुगल और मराठा दोनों मिलकर के, मुगल और मराठा दोनों मिलकर के जो है इस बीजापुर को विजित करेंगे। बीजापुर की आय की दृष्टि से बहुत ही अच्छा वो था, तो इसको जो है ये विजित करेंगे और विजित करके यहाँ का सूबेदार, यहाँ का सूबेदार जो किसको नियुक्त किया जाएगा, सूबेदार जो नियुक्त किया जाएगा वह जो किया जाएगा शिवाजी को। शिवाजी को यहाँ का सूबेदार बना दिया जाएगा और शिवाजी को यहाँ का सूबेदार जब बना दिया जाएगा तो शिवाजी इसके बदले, शिवाजी इसके बदले मुगलों को क्या देगा, तो शिवाजी इसके बदले मुगलों को जो देगा वह जो देगा मुगलों को 40 लाख हूण वार्षिक देगा। 40 लाख हूण जो है ये वार्षिक देगा, 40 लाख हूण जो है ये वार्षिक देगा। ये जो बात करें तो मुगलों को, ऐसी यहाँ पर ये शर्तें हुई थी ये पुरंदर की संधि जो है इसमें, ठीक है। तो ये पुरंदर की संधि जो है ये तो फ्लॉप रही थी, लेकिन फिर भी इसमें जयसिंह का विशेष योगदान रहा था, इसी कारण इसको हमने यहाँ पर पढ़ा है इस पुरंदर की संधि को। अब यहाँ इस पुरंदर की संधि के बाद में यहाँ क्या होता है कि ये जो है आपके औरंगजेब जो है, औरंगजेब की बात करें तो औरंगजेब क्या करता है कि अब यहाँ पर ये जो पुरंदर की संधि जो है इसके बाद में क्या करता है औरंगजेब इस जयसिंह को, पुरंदर की संधि के बाद में औरंगजेब ने इस जयसिंह को जो है आपके बीजापुर अभियान पर भेज दिया था। बीजापुर जो है अभियान पर भेजा जाता है इसको, और बीजापुर अभियान पर जब इसको भेजा जाता है, बीजापुर अभियान जो है वहां इसको भेजा जाता है, और बीजापुर अभियान पर जब भेजा जाता है तो वहां ये अभियान इनका फ्लॉप रहा था, असफल अभियान रहा था इनका। और ये असफल अभियान से जब लौट रहे थे, बीजापुर से लौटते समय, यहाँ से जब लौटते समय ये जो बात करें तो ऐसा माना जाता है कि जैसे ये लौट रहे थे इधर से, तो ऐसा उल्लेख मिलता है कि आपके सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में, सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में बुरहानपुर, बुरहानपुर जो है, इस बुरहानपुर की बात करें तो ये आपके एमपी में पड़ता है। इस बुरहानपुर में एक नदी जो है ताप्ती नदी, इस ताप्ती नदी की बात करें तो इस ताप्ती नदी के किनारे औरंगजेब ने ही इनकी क्या करवा दी थी, हत्या करवा दी थी। किसकी? आपके जयसिंह की। तो जयसिंह की यहाँ पर ये इस प्रकार से मृत्यु हो जाती है बीजापुर अभियान से लौटते समय। बीजापुर कर्नाटक में पड़ता है, उस अभियान से लौटते समय इनकी बुरहानपुर में सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में हत्या करवा दी जाती है। तो ऐसा रहा था। ये जो बात करें तो आपके यहाँ पर जयसिंह जो है इनका ये जो है शासनकाल जो रहा था ये, तो जयसिंह जो है इनका ये कुछ इस प्रकार से जो है यहाँ पर ये शासनकाल रहा था। इसके बाद में यहाँ पर जयसिंह का कुछ साहित्य के क्षेत्र में अगर बात करें तो इनके दरबारी जो कवि थे, इनके दरबारी कवि जो थे, उस दरबारी कवि की बात करें तो उनका जो नाम मिलता है वह मिलता है बिहारी।
बिहारी इनके दरबारी कवि थे। इस कवि की बात करें तो इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था और उस ग्रंथ की बात करें तो उसको कहा जाता है बिहारी की सतसई। इन्होंने सतसई करके जो है ये ग्रंथ लिखा था। ये बिहारी की सतसई करके जो है इनके दरबार में लिखा गया ग्रंथ था। इसके प्रत्येक दोहे पर जयसिंह ने इनको सोने का जो है सिक्का दिया था। जयसिंह की बात करें तो ऐसा मानते हैं कि जयसिंह ने औरंगाबाद में, जयसिंह ने औरंगाबाद में, औरंगाबाद जो है ना, औरंगाबाद जो है महाराष्ट्र में पड़ता है मित्रों, महाराष्ट्र में पड़ता है औरंगाबाद। यहाँ इन्होंने क्या किया कि एक गांव बसाया और वह था जयसिंहपुरा। तो जयसिंहपुरा जो है ये गांव बसाया था जयसिंहपुरा। तो औरंगाबाद में इन्होंने जयसिंहपुरा गांव जो है इन्होंने बसाया था। ये जो बात करें तो आपके यहाँ पर जयसिंह ने, औरंगाबाद आपको पता होगा औरंगजेब ने बसाया था और यहाँ पर इनकी बीवी का मकबरा भी जो है बना हुआ है औरंगजेब की। तो इस प्रकार से जो है औरंगाबाद चर्चा का जो है केंद्र है। यहाँ पर ही इन्होंने ये जयसिंह फर्स्ट ने यहाँ पर ये जयसिंहपुरा जो है ये गांव बसाया था। तो जयसिंहपुरा गांव जो है ये बसाता है और इसी के साथ में जयसिंह यहाँ पर समाप्त हो जाते हैं। तो जयसिंह का ये जो है आपका यहाँ पर शासनकाल समाप्त होता है। इसके बाद में नेक्स्ट अगले जो है शासक बनेंगे उनके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। नेक्स्ट अगले जो शासक जो बनेंगे उनके बारे में, और वह नेक्स्ट अगले शासक की बात करें तो उनके बारे में जो चर्चा करेंगे वो कल। आज के लिए इतना ही काफ़ी। नेक्स्ट अगले चैप्टर में हम चर्चा करेंगे नेक्स्ट अगला जो शासक बनेगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।